आए हुए हमारे साहर के पार्टी के कार्श करता गाए हम लोग आपस में मिल जूर कर इस लराई को आगे पढ़ाए लेकिन के जिलादी कारी महत है नगड़ आई अन्य संभादित पदादी कारी को पहले अवदत कराएं करके इसका हल कईसे हो और जो अनिमित्ता है करके इसका हल कैसे हो और जो है इसी संभाद में हम लोग सुरिवात में मिटिंग कर रहे हैं हम लोग आपस में मिल जूर कर इस लगाई को आज जनता दल युनाइटेद नकड निगाए पड़कोष्ट मुझह परपूर की बैठक है उसका हम अल्धाच है हमारे साथी गनाय हुए है आज जो बैठक हो रही है उसमें है कि पूरे सहरी छेतर में पर्टेक वार्ड में जनत लोगों का सुलिय हुए साथी गन का एक कमिती बनानी है और संगर्थन को मजवूद करनी है दूसरी बात है कि नगर निगम में और सारी छेतर में कई भी भागईश है और नगर निगम में घरस्ता चार चरम पर पहुँच गई है सरकार को अबगत करानी है और यहाँ पर जंता को लेकर पार्टी के कार्जकरताओ को लेकर उस समस्याओ को समधन भी करनी है जन्वित्म पर नाली यहां बहुत धवस्त है, खतम पोजीशन में है कई सरक नाला तूटा हुआ है, पानी निकासी नहीं हो पारा है सहर में सुंद्रै करन में नाम के कुछ नहीं है पार्क में गंदगी फैला हुआ है जितने भी पोखड हैं यहां, वो अतिकर्वन हो चुके हैं और अतिकर्वन के कारण जो है, पोखड पर दूसीत हो गया है यहां पर गर्मी के समय में पानी मिलना मुश्किर हो जाता है उसका जलस्तर निचे चला जाता है जो pipeline अभी बिचाई गई है वो pipeline घटिया किसिम का बिचाई गई है हमारे मान्य मुख्दमंतरी का जो तीन निचे सारी छेतर में चल रहा है पूरे जो देहाती अरिया में है साथ निचे और सारी छेतर में है तीन निचे तीन निच्चे के तहद हमारे सहरी छेतर के लोगों को लाब नहीं मिल पा रहा है और यहां भड़श्टा चार चड़म पर है जो कनेक्शन होता है पानी का उसमें तीन से चार हजार उपिया नगर निगम लिए बिना कनेक्शन नहीं देते हैं सहर के लोग बड़ी प्रेशान है बैठक में कहीं निर्णाय लिया गया है कि यहां पर पहले संगठन मजबूत करके और यहां के जो भड़श्टा चार और नय जो भी फैली हुई आनि मित्ता है उस पर मान्यम मुख मंत्री और सीपी परसाद और परदेश अध्यच को आफ़ अध्यच नगर निकाय परकोष नगर निकम